डॉक्टर का नाम लेते ही हमारे जहन में ऐसे इंसान की छवी आती है जो हमारे जिन्दगी की रक्षा करते हैं या हमारे जीने की वज़ा होते हैं आज हम आपको ऐसे ही एक डॉक्टर से मिलाने जा रहे हैं जो इंसानियत का जीता जाकता मिसाल है जी हाँ उन्होंने एक अंजान शक्स को ऐसा तोफा दिया है जिसे वो तमाम उम्र भूल नहीं पाएंगे बिना किसी स्वार्थ के आज कोई भी किसी की मदद को नहीं आता लेकिन हमारी इस मानसिक्ता को बदलते हुए एहमदबाद के डॉक्टर दीपक पटेल ने मिसाल कायम की है दरसल वो कुछ दिन पहले सुरिंद्रे नगर किसी शादी में शिर्कत करने जा रहे थे लेकिन जब वो चाय पिने उत्रे तब उन्हें खेता भाई नाम का शक्स मिला जिसे इन वायनर हरनिया था साथी उसकी हाइट भी कम थी जिसके चलते कई डॉक्टर ने उसका ऑपरिशन करने को उम्बना कर दिया था लेकिन डॉक्टर दीपक ने उसे एहमदाबाद लाकर सफल ऑपरिशन किया हाइट छोटी होने के बावजुर डॉक्टर दीपक की टीम ने मिलकर सफल ऑपरिशन किया और आज खेता भाई पूरी तरह से स्वास्थ हैं और जल्दी उन्हें घर भेज़ दिया जाएगा तो सबने रिफ्यूज किया था कि यह सर्जरी कुड़न बी पॉसिबल फिर उन्होंने मुझे दिखाया मैंने पेशेंट एग्जामीन करके फिर हमने प्लान किया था अर्ली मौनिंग फॉर इस पेशेंट की सर्जरी जिसमें मैं कहा चाता है डॉक्टर भगवान का रूप होते हैं लेकिन आज डॉक्टर दीपक ने गरीब मरीज का मुफ्त में इलाज करके ये साबित कर दिया डॉक्टर दीपक की पत्नी का कहना है ये उन्होंने पहली बार नहीं किया बलकि कई बार ऐसे ही गरीब मरीजों की फ्री में इलाज करते हैं हम भी ऐसे डॉक्टर को सलाम करते हैं आज के ही सुग में लोग डॉक्टर को भगवान मानते वहीं पर मानवता को जिंदा रखने वाला एक किस्टा सामने आया लिमडी से एक पैसेंट जो की अमदावाद अपना इलाज करवाने के लिए आया था वहीं पर नील कंट होस्पीटल ने फिरी आप चार्ज करके उसक रहने के लिए कि स्पेशल रूम भी दिया कहा जाता है कि डॉक्टर एक भगवान होता है जो की आज वह साबित करके दिखाया केमरामेन आकास पटनी के साथ रविंद्र बधोरिया एनीवर नीज अमदावाद